नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके channel education for better tomorrow में। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं Rajasthan Nursing काउंसिल में रजिस्ट्रेशन कैसे कराते हैं। ऑनलाइन माध्यम से अपडेटेड हो गया है वेबसाइट पे। आप में से बहुत सारे लोगों की क्वेरी थी, कमेंट में मैंने देखा था कि सर Rajasthan Nursing काउंसिल में रजिस्ट्रेशन कैसे कराते हैं, उसके बारे में भी जानकारी दीजिए। जैसा कि मैंने अदर स्टेट्स का भी बना रखा है वीडियो, उनमें पूरा डिटेल नोटिफिकेशन है और स्टेप्स बताया है। उसी तरीके से हम यहाँ आपको एक एक स्टेप बताने जा रहे हैं। वीडियो थोड़ा लंबा होगा, लेकिन आप लास्ट तक देखेंगे तो आपको कहीं पे भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। चलिए सबसे पहले इस नोटिफिकेशन से स्टार्ट करते हैं कि आपको अपने पीसी में जहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उसमें आपका फ़ोटोग्राफ स्कैन किया हुआ होना चाहिए और अपना डिमांड ड्राफ्ट। तो डिमांड ड्राफ्ट के अब ज़रूरत नहीं है, अगर आप ऑनलाइन माध्यम से पे कर सकते हैं तो ऑनलाइन का भी ऑप्शन अवेलेबल है। और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन माध्यम से करने के बाद आपको प्रिंट आउट लेना है और अपना फॉर्म और जो पे स्लिप, या फिर आप अगर ऑफलाइन माध्यम से पे कर रहे हैं तो डिमांड ड्राफ्ट और जो डॉक्यूमेंट है आपके जो भी रिक्वायर्ड, जैसे टेंथ ट्वेल्थ के आधार कार्ड और अपने कॉलेज के सारे मार्कशीट, एडमिट कार्ड, इन सब तरीके के जो भी बेसिक डॉक्यूमेंट्स है आपके, अपने फ़ोटोग्राफ रिसेंट और जो आपने फ़ी पेमेंट किया, ये सारा चीज़ एक साथ करके अटैच करके आपको Rajasthan Nursing काउंसिल के एड्रेस पे भेजना है। अब Rajasthan Nursing काउंसिल का जो एड्रेस है वो मैं आपको अब यहाँ ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर लेता हूँ। तो आपको यहाँ कॉन्टैक्ट में एक एड्रेस दिख रहा होगा, Rajasthan nursing council B thirty nine Sardar Patel Marg, C scheme, Jaipur. तो घबराइए नहीं, ये ऑफिशियल वेबसाइट पे भी अवेलेबल है और हम इसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी कॉन्टैक्ट एड्रेस दे रहे हैं। ये कॉन्टैक्ट नंबर है किसी भी क्वेरी वगैरह के लिए। फ़ी स्ट्रक्चर का यहाँ पे कॉलम बन रखा है जहाँ से आप फ़ी स्ट्रक्चर चेक कर सकते हैं। वैसे मैं आपको फॉर्म में भी करके बता दूंगा। तो इसमें रजिस्ट्रेशन और डिप्लोमा अप्लाई करने के लिए, रजिस्ट्रेशन अदर स्टेट के लिए, renewal of registration, duplication of registration, additional qualification और एप्लीकेशन स्टेटस, रजिस्ट्रेशन स्टेटस, ये सारा डिटेल्स हम एक वीडियो में कंपाइल नहीं कर पाएंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा लेंदी वीडियो हो जाएगा। तो हम जल्दी ही दूसरा वीडियो भी अपलोड करेंगे, हो सकता है सेम डे में ही अपलोड कर दें या फिर नेक्स्ट डे तक अपलोड करेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए जहां से आपको अपडेटेड इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा जैसे ही वीडियो अपडेट होगा। और हम वैकेंसी डिटेल्स तो टाइम टू टाइम डालते ही हैं, जिससे आप लोग वैकेंसी के बारे में अपडेटेड रह सकते हैं। तो चलिए आज हम आपको बताएंगे रजिस्ट्रेशन और डिप्लोमा जो बेसिकली रा, राजस्थान से जो पास आउट हैं उनके लिए है। तो ये ओपन होके आ गया स्टेट रजिस्ट्रेशन वर्क फ्लो। इसमें candidate will apply online for registration at portal, ठीक है, जिसका लिंक ओपन होके आया है। Application will be verified by the nursing college college at their login. तो जो कॉलेज का लॉगिन पोर्टल है वहाँ से ये आपका फॉर्म है वहाँ जाएगा, वहाँ से आपके कॉलेज वाले वेरीफाई करेंगे। After verification the application will be protest by processed by, जो आपका कॉलेज जब इसको वेरीफाई कर देगा उसके बाद ही Rajasthan Nursing काउंसिल उस पर आगे फर्दर एक्शन लेगी। After successful process the registration number will be, और जब ये सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपको कैंडिडेट को रजिस्ट्रेशन नंबर जो है राजस्थान का अलॉट किया जाएगा। उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन जो है वो पोस्ट के माध्यम से आपके ट्रेनिंग सेंटर जहां आपका कॉलेज था, स्कूल इंस्टीट्यूट जो था, वहां पे सेंड कर दिया जाएगा। ये प्रोसीजर है जो राजस्थान से पास आउट कैंडिडेट हैं उनके लिए। मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, ये प्रोसीजर राजस्थान से जो पास आउट हैं उनके लिए है, और जो अदर स्टेट के हैं उनका मैं बताऊंगा मे बी इसी वीडियो के लास्ट में या फिर अगले वीडियो में, अगर ज़्यादा लंबा होगा तो अगले वीडियो में बताऊंगा। तो इसमें किसी भी कैंडिडेट को या फिर किसी भी कॉलेज वाले को RNC में विजिट करने की ज़रूरत नहीं है। ये जो है आप अपने एप्लीकेशन स्टेटस या पोर्टल है, हमने पहले बताया है सारा, तो वहाँ से आप अपना एप्लीकेशन स्टेटस का क्या स्टेटस है, एप्लीकेशन कहाँ तक प्रोसेस्ड हुआ है, वो सब कुछ चेक कर सकते हैं। तो उसके बाद आप ये सारा इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद आप कंटिन्यू करेंगे। तो कंटिन्यू करने के बाद आपको यहाँ पे आता है एकेडमिक इंफॉर्मेशन कोर्स अप्लाई। तो आप अगर जीएनएम के हैं तो यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे जी एन ए एन एम या जी एन एम या बी एस सी। तो यहाँ पे ए एन एम सेलेक्ट करके, तो ए एन एम मैंने सेलेक्ट किया है, तो यहाँ पे आपको सबसे लास्ट में दिखा दूँ, फ़ी वन थाउजेंड दिखा रहा है ए एन एम के लिए। और फिर मैं इसको अगर जी एन एम या बी एस सी जो है ऑप्शन उस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे फ़ी टू थाउजेंड दिखा रहा है और पे का ऑप्शन भी दिखा रहा है। तो आप यहाँ से ऑनलाइन पे कर लीजिए, तो बैंक जाने से, डिमांड ड्राफ्ट बनाने से आप बच सकते हैं, वो आपका टाइम सेव होगा। तो चलिए, हम फॉर्म तो पूरा सेम ही है, हम ए एन एम सेलेक्ट करें या जी एन एम, जो डिटेल्स है वो हमें इस तरीके से फिल करने। सबसे पहले आपको अपना नाम यहाँ पे फिल करना है। तो जैसा कि आपके टेंथ के मार्कशीट पे है उसी तरीके का सेम एग्जैक्टली नाम देखिएगा, जिससे बाद में आपको कोई परेशानी ना हो। फादर्स का नाम भी इसी तरीके से, और उसमें श्री या मिस्टर इस तरीके का प्रीफिक्स यूज नहीं करना है।
डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ से क्लिक करके कैलेंडर से सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको अगला है आपका एज, तो एज आप यहाँ अपने आप ही डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद आ जाएगा, नहीं आएगा तो मैनुअली टाइप करना है। उसके बाद बर्थ प्लेस, तो अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम या फिर अपने विलेज का नाम यहाँ पे आप मेंशन करिए। उसके बाद आप जेंडर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आधार नंबर यहाँ पे डालेंगे, ये कंपलसरी है जिसमें भी स्टार लगा हुआ है। उसके बाद ईमेल आईडी, ये आपका ऑप्शनल है, लेकिन डालिए तो फ्यूचर रेफरेंस के लिए इजी रहेगा आपको। मोबाइल नंबर एक कंपलसरी है, दूसरा आप अल्टरनेटिव अपनी सुविधा के हिसाब से डाल सकते हैं, डाल दीजिएगा, ऑप्शन है तो, जिससे क्या होगा कि कभी कम्युनिकेशन एरर होगा तो आपके दूसरे नंबर से कांटेक्ट हो सके। नेशनलिटी डालना है तो आप राजस्थान से पास आउट है तो ऑब्वियसली इंडियन नेशनलिटी यहाँ डालना है। परमानेंट एड्रेस, करंट एड्रेस, उसके बाद आपका इंस्टीट्यूट का नाम, तो यहाँ से सेलेक्ट करना है आपको अपने इंस्टीट्यूट का नाम, ठीक है। ये बॉक्स है, वहाँ से सेलेक्ट करेंगे। ट्रेनिंग पीरियड यहाँ पे डालना है, जीएनएम था तो तीन साल का होगा अगर रिसेंट कोर्स है, प्रीवियस कोर्स था तो साढ़े तीन साल का, जिस तरीके का आपका कोर्स ड्यूरेशन था जितने दिन का वो आप यहाँ डालेंगे। ट्रेनिंग पीरियड कब से कब तक किया था। उसके बाद इसका डेट भी डालना है कि डेट फ्रॉम, तो किस डेट को स्टार्ट हुआ था वो, तो जब आपने एडमिशन लिया होगा उस टाइम का आपका फर्स्ट ईयर का जो होगा वो, और आपका जो लास्ट ईयर का जब आपका रिजल्ट फाइनल आ गया था उस डेट को आप डेट टू डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट, तो टेंथ का जो है वो मार्कशीट लगाना है। ये बेटा पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है आपको, ठीक है। तो पीडीएफ में आप अपना फाइल प्रिपेयर करेंगे, टेंथ का मार्कशीट, ट्वेल्थ का मार्कशीट। उसके बाद आपको मार्कशीट अपना जीएनएम, एएनएम या बीएससी जो भी कोर्स है आपका उसका, और सारे इसमें सिंगल फाइल में अटैच करना है आपको अपने जितने भी ईयर का मार्कशीट है वो, अदरवाइज एप्लीकेशन रिजेक्ट होगा। ये रेड मार्क्स में स्पेशली मेंशन किया गया है और ये अपलोड करना कंपलसरी है सब कुछ, जिसमें भी स्टार लगा है ये भी आपको पीडीएफ में एक ही फाइल में, जो पेज बहुत सारे अटैच होते हैं ना, उस तरीके से अटैच करना है आपको, ठीक है। कैफ़े वाले कर देंगे अगर आपको नहीं आता है तो, और अगर नहीं तो आप लोग कमेंट करिएगा तो कैसे अटैच करते हैं उस पर भी मैं वीडियो बना के अपडेट कर दूंगा आपको, ठीक है। तो आप लोग अगर कमेंट करिएगा तो मैं उस पर वीडियो बना के डाल दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करिए जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा जैसे ही हम वीडियो डालेंगे। उसके बाद आधार कार्ड का पीडीएफ डालना है यहाँ पे। उसके बाद अपना फ़ोटो यहाँ पे डालना है, ठीक है। उसके बाद आपको अगला स्टेप है पे करने का।
इसके बाद आप जब ये सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है कि इसका प्रिंट आउट लेना है। प्रिंट आउट लेने के बाद आपको यहाँ जो हमने एड्रेस बताया था उस पर डिस्पैच करना है, जो कि हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे रहे हैं और ऑफिशियल वेबसाइट पे। और आपकी सुविधा के लिए इसके ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहे हैं, जहाँ से आप डायरेक्टली क्लिक करके इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो ये थी इन्फॉर्मेशन Rajasthan Nursing Council में ऑनलाइन माध्यम से रजिस्ट्रेशन कैसे कराते हैं उसके बारे में। आशा करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी यूजफुल हुई होगी। ऐसे ही अपडेट्स पर इन्फॉर्मेशन भरी वीडियोज़ पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें जिससे इन्फॉर्मेशन बाकी लोगों तक भी पहुंच सके। हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे कि अदर स्टेट वाले कैंडिडेट किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। तो ये पार्ट वन है, पार्ट टू हम जल्दी ही डालेंगे। उसके बाद हम अगले में बताएंगे रिन्यूअल और उसका, तो पार्ट थर्ड में हम आपको वो एप्लीकेशन स्टेटस कैसे चेक करते हैं, उसका रिन्यूअल का क्या प्रोसेस है, हमारा गुम हो गया आरएन तो उसका हम कैसे डुप्लीकेट आरएन मंगाएंगे, इन सब के बारे में हम अलग से वीडियो बनाएंगे छोटा सा। और अभी हम नेक्स्ट वीडियो आपको बताएंगे कि अदर स्टेट के कैंडिडेट जो हैं उनके लिए कि वो कैसे अपना ट्रांसफ़र करेंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद, चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय हिंद।